हेलो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं always new movie updates. Bigg Boss. Bigg Boss एक ऐसा शो है जिसके लिए आप कह सकते हैं सभी के सभी सेलिब्रिटीज़, आप टीवी सेलिब्रिटी कह लें या फिर कॉमन लोग कह लें, वो देखने के लिए भी एक्साइटेड रहते हैं और वहीं बिग बॉस में आने का मौका मिले उसके लिए भी एक्साइटेड रहते हैं। बिग बॉस के इस सीज़न में घर के अंदर काफ़ी टीवी के बड़े-बड़े नाम आए हैं और कुछ ऐसे लोग भी आए हैं जिनको आप कह सकते हैं कि पहले कोई ख़ास जानता नहीं था, लेकिन अब बिग बॉस में आने से उनकी फ़ैन फॉलोइंग भी अच्छी खासी बढ़ने लगी है। अगर हम बात करें तो घर में लड़ाइयाँ वगैरह बहुत कुछ होता है, लेकिन घर के अंदर गेम आगे आगे बढ़ती जाती है। कभी टीआरपी डाउन आती है तो कभी टीआरपी अप आती है। इस सीज़न में तो वैसे भी आप कह सकते हैं जो बिग बॉस ओटीटी के सदस्य थे उनको घर में लाया गया, चाहे हम प्रतीक कह लें, निशांत कह लें, शमिता कह लें, और हाल ही में तो दो तीन और लोग भी आए थे। जैसे कि अभी अगर हम बात करें तो घर के अंदर आ, राकेश आए थे। तो कहीं ना कहीं हमें ये पता है कि घर के अंदर कुछ ना कुछ ऐसा बिग बॉस करना चाहते हैं जिससे कंट्रोवर्सी हो और ये शो भी पहले के सीज़न की तरह ब्लॉकबस्टर रहे। वहीं मैं आपको बता दूं घर के अंदर बहुत कुछ हो रहा है, कभी प्यार के एंगल चल रहे हैं तो कभी दुश्मनी चल रही है। लेकिन वो आप कह सकते हैं ना कि जिस तरह से हम पहले के सीजन्स में देखते थे कि जो दुश्मनी हो गई वो लास्ट तक दुश्मनी चलती थी और जो दोस्ती हो गई वो लास्ट तक दोस्ती चलती थी, उस तरह से इस सीज़न में अभी तक उतना खास देखने को नहीं मिल रहा है। इसी बीच एक बड़ी न्यूज़ घर अभी सोशल मीडिया पे चलनी शुरू हो गई है, वो है AsimRiaz को लेकर के। तो कुछ इस तरह से घर के अंदर जो है आप कह सकते हैं लोग बातें करनी शुरू कर चुके हैं। घर के अंदर नहीं, सॉरी ऑडियंस अगर हम कहें तो वो बातें करनी शुरू कर चुके हैं कि reunion of season thirteen contestant can be seen Rashmi, Devo, Paras, Asim, Aarti और माहिरा। कुछ तो ये भी कह रहे हैं कि ये कंफर्म हो चुका है कि रश्मि, देवो, पारस और ये सब लोग जो है कि कहीं ना कहीं eighty percent, eighty five percent confirmed है कि आने वाले हैं घर के अंदर। माहिरा और आसिम तो आने ही वाले हैं, नाइन्टी परसेंट कन्फर्म है। तो कहीं ना कहीं ये बातें घर के अंदर चल रही है। अब इस पे काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि क्या ये सच है, क्या ये रियलिटी है। मैं तो इतना ही कहूँगा कि अभी तक हंड्रेड परसेंट कुछ भी कंफर्म नहीं है। हमें पहले ही पता है कि ये सीज़न इतना आगे तक जा जा चुका है। अब घर के अंदर अगर इतने सारे लोग आते हैं तो वो सिर्फ़ और सिर्फ वीकेंड के वार के लिए, उसके शूट के लिए और आप कह सकते हैं उसी के लिए आ सकते हैं। घर के अंदर कोई भी नहीं जाने वाला। आ, इतना मुझे लगता है कि आ, इतना बिग बॉस नहीं करेंगे, ऑब्वियस नहीं करेंगे कि भाई अब एक नया सीज़न है तो हम क्यों उन्हीं लोगों को बार बार देखें जिनको हमने पहले भी देख चुके हैं। आसिम काफ़ी बड़े सेलिब्रिटी बन चुके हैं, वो अब बिग बॉस में फिर से आएंगे आ, नहीं लगता। लेकिन हाँ, अगर आते भी हैं तो वीकेंड के बाहर के लिए आ सकते हैं और शो के लिए, शो के अंदर जाना वो अभी तक बिल्कुल भी कंफर्म नहीं हुआ है। तो ये जितनी भी बातें आप सुन रहे होंगे 85% कंफर्म कि आने वाले हैं, 90% कंफर्म आने वाले हैं, ये सब जो है सोशल मीडिया पे ही सिर्फ बातें घूम रही है, तो अभी ऑफिशियली कुछ भी सामने नहीं आया है। तो ये था आपको बताना, आपको क्या है कहना है इसके बारे में कमेंट बॉक्स में लिखें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।